जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Uday में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अध्ययन करेंगे पारंपरिक व समावेशी उपागम में अंतर। आखिरकार पारंपरिक और समावेशी उपागम में या फिर प्रणाली में क्या अंतर है, इसी के बारे में आज इस वीडियो में हम जानेंगे। जैसे कि दोस्तों, मैंने लिखा हुआ है, सारा प्रोफार्मा बनाया हुआ है। एक तरफ लिखा है पारंपरिक उपागम और दूसरी तरफ है समावेशी उपागम। तो चलिए हम पहले पारंपरिक उपागम पे के बारे में जानते हैं कि जो इसमें पारंपरिक उपागम था, इसमें शिक्षा विषय केंद्रित था और बालकों को पृथक्करण करके क्या किया जाता था, सीमित सुविधाएँ प्रदान की जाती थी। मतलब कि कमज़ोर बच्चे को और तेज बच्चे को सबको अलग-अलग करके पढ़ाया जाता था और शिक्षा जो थी दिव्यांग दिव्यांगता के आधार पर प्रदान की जाती थी कि बच्चा यदि दृष्टिबाधित है तो उसे कुछ ऐसा चीज़ें सिखाया जाए जो कि वो अच्छे से सुन सके और उसी से अपना काम चला सके। मतलब उसके दिव्यांगता के आधार पर उसे शिक्षा प्रदान की जाती थी और शिक्षा मात्र कुछ लोगों तक ही सीमित थी। जो पारंपरिक उपागम था, इसमें जो दोस्तों शिक्षा था ये सिर्फ कुछ लोगों तक ही सीमित थी, सभी लोग इसका ग्रहण नहीं कर पाते थे। जैसे जो उच्च जाति के होते थे उसी उन्हीं को शिक्षा प्रोवाइड की जाती थी। जैसे कि आप पढ़े होंगे कि बौद्ध जो वेद काल के चलते थे उस समय भी क्या किया जाता था, शिक्षा सिर्फ ऊँचे परिवार को ही दिया जाता, पारिवारिक रूप से दिया जाता था। और पारंपरिक उपागम की जो शिक्षा व्यवस्था थी वो जटिल थी। वो कैसी थी? जटिल थी। और इसमें जो शिक्षा था यह सामूहिक रूप से प्रदान किया जाता था। शिक्षा कैसा प्रदान की जाती थी? सामूहिक रूप से प्रदान की जाती थी। मतलब कि लोगों को बैठा बैठा करके ग्रुप में, जैसे गुरुकुल प्रणाली हो गया, सब चीज़ों में ऐसे तरीके से शिक्षा प्रदान की जाती थी। बात करते हैं दोस्तों समावेशी उपागम के। तो समावेशी जो उपागम है इसमें बाल केंद्रित होता है यह कि जैसा विद्यार्थी सीखना चाहता है उसी तरीके से शिक्षा प्रोवाइड किया जाता है उसके पाठ्यचर्या के अकॉर्डिंग। और बालक किस रुचि लेता है, कितना सीखने में रुचि लेता है, उसके अकॉर्डिंग उसे क्या करता है, शिक्षा प्रदान की जाती है। इसमें सभी को समान अवसर प्रदान किया जाता है। मतलब कि चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, सब उच्च मतलब कि मंद बुद्धि का बालक हो या फिर सामान्य स्तर का बालक हो, सबको क्या किया जाता है, समान अवसर प्रदान किया जाता है समावेशी बालक, समावेशी उपागम में। और इस शिक्षा पाठ्यक्रम की दृष्टि से सभी को समान रूप से प्रदान की जाती थी। इसमें दिव्यांगता के आधार पर नहीं, बल्कि जो पाठ्यक्रम होता था उसी के अकॉर्डिंग सबको एक जैसा शिक्षा प्रदान किया जाता था, किया जाता है। इसमें शिक्षा सभी के लिए होता है। मतलब कि समावेशी जो शिक्षा होता है, समावेशी जो उपागम है, इसमें जो शिक्षा प्रोवाइड की जाती है ये सभी के लिए होता है। ऐसा नहीं कि कुछ ही लोगों के लिए ये शिक्षा प्रोवाइड की जाए, ये सभी के लिए होता है, चाहे वो जिस बिरादरी से, जिस धर्म से, जिस जाति लिंग से हो, और कोई भी इस मायने नहीं रखता, सभी को शिक्षा प्रोवाइड की जाती है। शिक्षा व्यवस्था लचीली एवं सरल है। जो दोस्तों समावेशी उपागम की जो शिक्षा व्यवस्था थी वो कैसी थी, वो कैसी है, लचीली एवं सरल है, फ्लेक्सिबल है। जिस तरीके से सीखना चाहते हैं और तरह तरह का एग्जाम्पल देके, उदाहरण देके बच्चे को सिखाए जाने का प्रयास किया जाता है।
शिक्षा व्यक्तित्व दृष्टि से प्रदान की जाती है। इसमें टीचर जो होता है वह प्रत्येक बच्चे पर नज़र रखता है और प्रत्येक बच्चे पर नज़र रखने से इसका यह फ़ायदा होता है कि बच्चा कहाँ पे किस बच्चे को क्या नहीं समझ में आ रहा है, वहाँ पे वह शिक्षक क्या करता है, उस बच्चे का निदान करता है, उस बच्चे की समस्या का निदान करता है। इसीलिए लिखा है कि शिक्षा व्यक्तित्व दृष्टि से प्रदान की जाती है। तो चलिए दोस्तों, हम इनके बीच के डिफरेंसेस देख लेते हैं। डिफरेंसेस तो एक तरीके से हमने जो अभी पढ़ ही लिया है तो हम डिफरेंसेस बना ही सकते हैं। और डिफरेंसेस मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि शिक्षा विषय केंद्रित थी, लेकिन समावेशी में क्या है, बाल केंद्रित है। मैंने जैसा बताया कि बच्चा जिस आधार पर सीखना चाहिए, बच्चे को सेंटर में रख करके कि बच्चा कैसे हमको उसका उद्देश्य निर्धारण करना है, उसका लक्ष्य कैसे बनाना है, वो क्या करना चाहता है आगे, उसके अकॉर्डिंग शिक्षा चलाई जाती थी। और पारंपरिक उपागम में क्या था, बालकों को पृथककरण करके सीमित सुविधाएँ प्रदान की जाती थी। मतलब मैंने बताया कि ऊंच जाति के, मतलब कि अलग-अलग तरीके के जो लोग होते थे, मतलब कि सबको सामान्य बालक हो गए, विशिष्ट बालक हो गए, मतलब कि प्रतिभाशाली बालक हो गए, तो सबको क्या किया जाता था, अलग-अलग तरीके से रख करके उन्हें एक-एक क्लास में अलग करके बैठा के पढ़ाया जाता था। लेकिन जो आपकी समावेशी उपागम है, इसमें सभी को समान अवसर, चाहे वो किसी भी विशिष्ट बालक हो, चाहे तो प्र-, प्रतिभाशाली हो, सृजनात्मक हो, कोई भी हो, लेकिन सबको एक साथ बैठा करके समान अवसर प्रदान किया जाता है। पारंपरिक उपागम में क्या था, शिक्षा दिव्यांगता के आधार पर प्रदान की जाती थी। मतलब उसमें दिव्यांगता देखा जाता था कि पैर से कौन सा, मतलब पैर से यदि दिक्कत है, हाथ से दिक्कत है, यदि वो देख नहीं पाता, सुन नहीं पाता है, तो उसके अकॉर्डिंग मतलब कि उसको शिक्षा प्रदान की जाती थी कि वह कैसा है, उसके अकॉर्डिंग क्या किया जाता था, शिक्षा प्रदान किया जाता था। लेकिन जो आपका समावेशी है, यह पाठ्यक्रम की दृष्टि से सभी रूप से समान, मतलब चाहे स्वस्थ बालक हो चाहे दिव्यांग बालक हो, सभी को एक समान रूप से पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग शिक्षा प्रदान की जाती है। दोस्तों, जो पारंपरिक उपागम था, इसमें शिक्षा मात्र कुछ लोगों तक ही सीमित था। मतलब जो गरीब वर्ग के लोग होते थे, जैसे कि जो क्षत्रिय होते थे, इन्हीं सबको मतलब शिक्षा प्रोवाइड की जाती थी। लेकिन जो समावेशी उपागम है, इसमें शिक्षा सभी के लिए है, चाहे वो किसी भी जाति, धर्म, बिरादरी से हो, लिंग से हो, उसकी वो सभी को क्या करता है, शिक्षा प्रदान करता है। पारंपरिक उपागम की जो शिक्षा व्यवस्था थी ये जटिल थी, ये काफ़ी कठिन हुआ करता था। लेकिन जो समावेशी उपागम है, ये शिक्षा जो व्यवस्था है ये लचीली है एवं सरल है। ऐसा होता था कि पारंपरिक उपागम, उपागम में जो शिक्षक बोलता था वही बच्चे सुनते थे, उसमें अपना तर्क वितर्क नहीं कर पाते थे और अपनी समस्याओं का निदान नहीं हो पाता था। लेकिन जो अब समावेशी शिक्षा चलता है, इसमें शिक्षक क्या करता है, बच्चे से भी पूछता है और बच्चे शिक्षक से पूछते हैं, जिससे क्या होता है बच्चे के मन का डर दूर हो जाता है। इसलिए इसे फ्लेक्सिबल कहा गया और इजी कहा गया है।
नेक्स्ट है कि शिक्षा सामूहिक रूप से प्रदान की जाती थी, मतलब कि एक क्लास में आप बैठा दिए गए हो यदि कहीं पे बैठने के लिए तो वहाँ पे आपको पढ़ाया जा रहा है। ये नहीं है किसी स्पेशल व्यक्ति पे, इसी किसी स्पेशल बच्चे पे ध्यान नहीं रखा जाता कि उसके अंदर क्या कमी है, क्या चीज़ें हैं। ये पारंपरिक उपागम में नहीं होता था। लेकिन समावेशी उपागम में सभी को साथ लेके चला जाता है। उसमें व्यक्तित्व ध्यान, मतलब कि बच्चा यदि कौन सा मंद बुद्धि का है, कौन तीव्र बुद्धि का है, कैसा है, उसके ऊपर फोकस किया जाता है। उसमें टीचर ध्यान देता है कि जो मंद बुद्धि का बच्चा है उसको हमें कैसे सिखाना है और प्रतिभाशाली जो बच्चा है उसको हमें कैसे सिखाना है। तो इसमें क्या होता है, शिक्षा व्यक्तित्व दृष्टि से प्रदान की जाती है। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। यदि दोस्तों वीडियो जरा सा भी पसंद आया होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching this video.